कि एए बिटिया सिर्चड़ी तो का तुम्री दादी बच्पन से समझा रही थी ना जब तो इती चुकी थी तब से तो री दादी समझा रही है कि हमरे पुल खांदान में परेम सरेम नाहीं चलता है तो का हमरी बात समझ में ना ही आई थी का जो तुम इस परेम का खेला शुरू का दी कान खौल के सुनले बिटिया यह जो तुम्रे ओपर परेम का बुखार चड़ा है ना भूत जो चड़ा है परेम का ऐसा कंटाप देंगे ना तीन बार नाज के यहीं गीरोगी और फिर उटके चार भूमरिया लगा के फिर गीरोगी इतना मारेंगे इतना मारेंगे मार मार के गाल लाल कर देंगे तुम्रा परेम करती है परेम समझोय था नो दुनिया को बिटिया है बिटिया के तरह पालो लेकिन ना ही जैसा बाप वह इसी बेटी जैसा खेलाडी बाट वह इसा खेलाडी बेटी तुम्रा बाप भी आज तक अपने अम्मा सबाइम का बात नाहीं सुना। तो का सुनेगी अपनी दादी का सब्सक्राइब? है?। रहे। पूरे पूरे चव्णान खांदान में एक ही बिटिया पैदा हो गोगिए एक ही पैदा होई हो अनॉखी पूरे खांदान में एरे चवहान खांदान में ऐसी बिट्या पैदा ही नहीं वही थी लेकिन कान खोलकर सुनो भी त्या हम औरने नहीं देंगे हम दोरी दादी है दादी समझी तुम एह। जुवान ना लड़ाव हमसे, नहीं तो हमरे गुसे का सिकार बन जाओगी तुम, संजी कहा? बहुत दें तो अमरा बाप लाड़ प्यार का मखन लगा कि पाला है ने तुमको, सारा मखन उतार देंगे, लाड़ प्यार का मखन एक एक कुंटापन उतार देंगे, परेम करने बारे का होता है परेम हमरे खांदान में परेम ना ही चलता है ना ही चलता है परेम तुम्रा दिया और एक महीना के अंदर में करवा के रहेंगे हम हम भी तुम्री दादी है दादी